Welcome to Swastik tutorials. आज हम लोग Chemistry का कोई क्लास में कोई टॉपिक नहीं डिस्कस करेंगे। आज हम आपको एक कहानी सुनाने जा रहे हैं। आपने ऑर्गेनिक Chemistry जब पढ़ी होगी तो ऑर्गेनिक Chemistry में आपको शुरुआत में बताया जाता है कि बर्जिलियस नाम के एक बहुत महान साइंटिस्ट थे और उनका थ्योरी था एक, the theory of vital force. ये वाइटल फोर्स थ्योरी था। इस थ्योरी में उन्होंने कहा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को हम लोग लैब में इनऑर्गेनिक मटेरियल से स्टार्ट करके नहीं बना सकते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को सिर्फ जो है सो लिविंग ऑर्गेनिज्म बना सकते हैं, प्लांट्स बना सकते हैं या फिर एनिमल्स बना सकते हैं। और उनके इस थ्योरी की वजह से बहुत सारे लोगों ने ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के सिंथेसिस पे, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का फॉर्मेशन है लैब में, उस पर लोगों ने कोशिश नहीं किया। बर्जिलियस का बहुत रिस्पेक्ट है, बहुत सारे एलिमेंट्स के डिस्कवरी में उनका कंट्रीब्यूशन है और जर्मनी में उनका बहुत रिस्पेक्ट था उस समय। लेकिन हुआ क्या कि बर्जिलियस के यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ते थे, तो उनमें से एक स्टूडेंट था वोहलर, जिसका पूरा नाम है फ्रेडरिक वोहलर। तो फ्रेडरिक वोहलर एक बार जो है सो लैब में काम कर रहे थे और लैब में काम करते करते क्या हुआ कि इनको लगा कि मेरे से जो है ना सो एक ऑर्गेनिक कंपाउंड बन गया है और इनको ये डाउट था कि जो कंपाउंड बना है वो है urea. इसका उन्होंने चेक किया laboratory में तो इनको लगा कि ये कंपाउंड urea है, प्रॉपर्टीज़ सारा कुछ urea से मैच कर रहा था। फिर भी कंफर्म होने के लिए एक बार उन्होंने फिर से बनाया, क्योंकि गुरुजी, उनके गुरुजी बर्जिलियस, उन्होंने कहा था कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को लैब में इनऑर्गेनिक मटेरियल से नहीं बनाया जा सकता है। वो अमोनियम साइनेट को हीट कर रहे थे और उससे urea बन गया था। उन्होंने फिर से ट्राई किया तो फिर से urea बन गया। इसके बाद वो जा कर के अपने गुरुजी जो बर्जिलियस थे उनको उन्होंने वो बात बताई। बर्जिलियस ने कहा कि हो सकता है तुमसे कोई गलती हुई हो, ऐसा नहीं हो सकता है, मेरा तो थ्योरी है वाइटल फोर्स थ्योरी, कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता है। तो फिर बर्जिलियस फिर से आए वोहलर के पास और बोले कि दिखाओ अमोनियम साइनेट का सैंपल कहाँ है तुम्हारे पास जिससे तुमने स्टार्ट करके urea का फॉर्मेशन किया है। वोहलर ने दिखाया, बर्जिलियस ने अपनी आंखों के सामने एक्सपेरिमेंट किया, फिर से urea बना। उन्होंने दूसरा सैंपल लिया अमोनियम साइनेट का, उस पैकेट पे उनको भरोसा नहीं था, दूसरा सैंपल लिया, उससे किया, फिर बन गया। उसके बाद कैसे कई बार होता है कि टीचर्स से कोई बच्चा थोड़ा भारी सवाल पूछते तो टीचर्स कहते हैं अच्छा ठीक है इसको हम देख लेंगे, बाद में आना। ऐसा अगर कोई टीचर आपको बोले तो उसका मतलब समझ जाना है, अच्छा ठीक है बाद में आना। तो और कई कई बच्चा इतने बेवकूफ़ होते हैं इस बात को समझते ही नहीं है। गुरुजी कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है हम इसको देख लेंगे, हो सकता है सवाल में कुछ गड़बड़ी हो या हो सकता है आंसर में कुछ गड़बड़ी हो। बच्चा समझने का नाम या पता नहीं, कुछ ढीठ बच्चा होता है, समझ भी रहा हो तब भी सोचता है कि आज गुरुजी को फंसा दिए, थोड़ा सा अंदर से बहुत मतलब कि फूल खिलते रहता है। तो इसको लोग, इस अवसर को लोग एंजॉय करते रहते हैं। तो बर्जिलियस का जो वो शिष्य था वोहलर, वो हो सकता है कि थोड़ा एंजॉय कर रहा हो, कह रहा है गुरुजी ये urea तो बन गया है और फिर अब कैसे क्या करें, क्या गड़बड़ है। तो BERZELIUS ने कहा कि तुम घर जाओ, बाद में हम लोग इसको देख लेंगे। WOHLER के बाद पेट में पच नहीं रही है। उसने कान में अपने दोस्तों को कहना शुरू किया कि जानते हो आज urea मैंने बना लिया। लोगों ने कहा अच्छा कैसे? तो अमोनियम साइनाइड से। तो सर को दिखाए? हाँ सर को दिखाए। सर बोले कि किसी से नहीं कहना, मेरी इज्जत का सवाल है। अच्छा, लेकिन जब बात एक कान से दूसरे कान, दूसरे कान से फिर सारे, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये बात पता चल चुकी थी। और आ, बहुत सारे लोगों ने फिर ट्राई करना शुरू किया कि कुछ हम भी ट्राई करें, अभी नया नया शुरू हुआ है। तो फिर उधर से बर्थेलो आए, उन्होंने जो है सो कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड और बना लिया। फिर उधर से कोई और साइंटिस्ट आए, उन्होंने कुछ और बना लिया। और फिर तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का जो भंडार शुरू हुआ तो फिर आप जानते ही हैं कि इतना ज़्यादा कंपाउंड बन गया कि उसके लिए एक अलग ब्रांच ऑफ Chemistry लोगों को रखना पड़ा। फिर अभी थोड़ी सी बात बाकी है, ये जो Freidrich WOHLER थे, ये Freidrich WOHLER कोई इलेवन ट्वेल्थ वाले पढ़ने वाले स्टूडेंट नहीं थे। Freidrich WOHLER के माता-पिता चाहते थे कि ये पढ़ लिख कर डॉक्टर बने। WOHLER को डॉक्टर बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। आज भी बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनके माता-पिता, खुद हम पढ़ाते हैं, बच्चों से पूछते हैं तुमको क्या बनना है? फैशन डिजाइनर। तुमको क्या बनना है? Rock star. तुम क्या बनना चाहते हो? क्रिकेटर। पापा तो कह रहे थे कि एमबीबीएस डॉक्टर बनना है। अरे सर छोड़िए ना, पापा को थोड़ी कुछ पता चलता है, उनका ज़िंदगी तो ऐसे ही बीत रहा है, मेरा भी चाहते हैं कि ऐसे ही बीत जाए। तो बच्चा कुछ और बनना चाहता है, गार्जियन कुछ और बनाना चाहते हैं, और बीच में पिस रहे होते हैं टीचर। बच्चा बात करेगा क्रिकेट का, टीचर कहेगा बॉडी सेंटर्ड क्यूब पढ़ लो, फेस सेंटर्ड क्यूब पढ़ लो, urea पढ़ लो, अमोनिया पढ़ लो। बेचारों को अमोनिया urea सबका गंध इतना ज़्यादा बुरा लगता है कि वो उसका नाम नहीं सुनना चाहता है, और पापा हैं कि उसको डॉक्टर बनाने पे लगे हुए हैं। खैर, WOHLER के पापा भी ज़िद्दी थे, उन्होंने उसको किसी तरह से डॉक्टर बना दिया। WOHLER was MBBS doctor. लेकिन डॉक्टर बनने के बाद भी बेचारे को मन लगता था Chemistry में। अपने क्लिनिक में जो कंपाउंडर रहता था उसको कहते थे कि तुम देखो बाहर कोई भी पेशेंट आए उसको बाहर से ही मना कर देना, डॉक्टर साहब नहीं आए हैं। और अंदर बैठ के Chemistry का अपना सारा लैब सेटअप किए हुए था क्लिनिक में। एमबीबीएस डॉक्टर अपने क्लिनिक में Chemistry का लैब सेटअप किए हुए है और वहाँ पे केमिकल का एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है, मज़ा आ रहा है इसलिए। बाबूजी कह रहे थे डॉक्टर बनना है इसलिए डॉक्टर भी बन गया है। लेकिन धीरे धीरे उसको लगा कि ये जो डबल रोल हम जी रहे हैं ये अच्छा नहीं है। एक दिन सब कुछ बंद करके BERZELIUS के पास चले आए और फिर BERZELIUS के पास आकर के उन्होंने टैलेंट और इंटरेस्ट जब था तो फिर उन्होंने urea का ऐसे फॉर्मेशन कर लिया और किताबों में उनका नाम दर्ज हो गया। तो ये कहानी आपको दो चीज़ जो है सो इसमें हम पॉइंट आउट करना चाहते हैं। एक तो ये कि अगर आपको कोई कितना भी रिस्पेक्टेड आदमी हो एक बात कह दे अगर, तो ज़रूरी नहीं कि वो बात हमेशा सही होती हो। उसको आप अपने एंगल से, अपने दृष्टिकोण से, अपने कोशिश से ज़रूर चेक करें और उसमें ढूंढें तो आपको पता चल जाएगा कि नहीं, इसके आगे भी बात है। WOHLER ने यही क्यूरियोसिटी था जिसकी वजह से वो urea को बना पाए। और दूसरी बात जिस फील्ड में इंटरेस्ट होगा उस फील्ड में कितनी भी मुसीबत आ जाए, कितना भी डेविएशन आ जाए, आप फाइनली उसको अचीव कर लेते हैं। वोहलर को Chemistry में इंटरेस्ट था, Chemistry में ही उनका नाम हो गया। और ये हो सकता है कि जो एमबीबीएस वाली बात हम आपको बता रहे हैं, ये बात आपको पहली बार आप सुनने को मिल रही हो, आप वोहलर के बारे में ऐसा कुछ नहीं जानते हो कि वो डॉक्टर थे। तो ऐसी कहानियों के लिए जो है सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप किसकी कहानी सुनना चाहते हैं हमको बताइए, हम कोशिश करेंगे कि उनके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करें और आपको वो सब बताएं। Thank you.